Algo trading नाम तो आपने सुना ही होगा। ये एक मैं बेसिक वीडियो बना रहा हूँ आंसरिंग थ्री क्वेश्चंस, बहुत सिंपल तीन क्वेश्चन। पहला है algo trading kya hota hai, सेकंड है हम algo trading क्यों यूज करते हैं, और थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि हम उसे कैसे यूज कर सकते हैं, कहाँ से आप शुरू कर सकते हैं। तो ये जिन लोगों ने कभी algo trading नहीं किया है उनके लिए ये वीडियो है। तो दोस्तों सबसे पहले algo trading kya hai, मतलब क्यों इसकी जरूरत पड़ी। तो algo trading का मतलब है कि आप एक एल्गोरिदम बनाते हैं। वो एल्गोरिदम मतलब एक कुछ ऐसा सिस्टम बनाते हैं, कोई भी आपका जो भी जिसे हम आ, मतलब futures एंड ऑप्शन वाली स्ट्रेटजी बोलते हैं, कि आप एक स्ट्रेटजी बनाते हैं और उस स्ट्रेटजी के बेसिस पे कंप्यूटर आपका ट्रेड लेता है। यानी आप एक स्ट्रेटजी बनाते हैं या आपके फ्रेंड से किसी से एक स्ट्रेटजी बनवाते हैं, जो भी है मतलब जिस तरीके से एक स्ट्रेटजी बनाते हैं और उस स्ट्रेटजी के बेसिस पे कंप्यूटर आपका हर दिन हर समय जब मार्केट खुला है वो ट्रेड लेता रहता है। अब इसका फायदे क्या है कि एक बार आपने कुछ स्ट्रेटजी बना दी, मान लीजिए आपने जो स्टैंडर्ड बहुत लोग जो हैं वो 920 में कॉल बाइंग सेलिंग वाली जो स्ट्रेटजी होती है या तो वो बना दी, या एसएमए के क्रॉस ओवर्स होते हैं, नाइन एस एम ए ट्वेंटी को क्रॉस करता है ऊपर करता है तो बाय, नीचे करता है तो सेल। तो इस तरह से कुछ भी आपने अपने एंड पे डिसाइड करके एक स्ट्रेटजी बनाई है, उस स्ट्रेटजी को आपको रोज चलाना चाहते हैं तो उसके लिए algo trading यानी कंप्यूटर यूज होता है। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। अब इसकी जरूरत क्यों पड़ी? एक्चुअली क्या होता है कि जब हम लोग ये स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट करते हैं तो दो इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं। एक तो कि हम अपने स्टॉप लॉस वगैरह जो लगाते हैं और कई बार हमको एकदम मार्केट अब लॉस में आ जाता है और हम वो स्टॉप लॉस को स्टॉप लॉस पर हम एग्जिट नहीं करते हैं और फिर वो लॉस बढ़ता चला जाता है क्योंकि हमारे इमोशंस आ जाते हैं और कई बार हमारा लॉस इसमें बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। तो हमारे इमोशंस को आपके एल्गोरिदम आपकी स्ट्रेटजी से बाहर रखने के लिए ये काम आता है। आपने बोल दिया इतने पे एग्जिट, तो कंप्यूटर उतने पे एग्जिट कर ही जाएगा, आपके इमोशंस उसमें नहीं आएंगे। तो ये एक दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है। आ, एक और जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका टाइम। अगर आपने एक सिस्टम बनाया है कि भाई मैं इस, इस तरह से एंटर होता हूँ ट्रेड में, ट्रेड लेता हूँ और इस तरह से मैं ट्रेड से निकल जाता हूँ, अगर ये सिस्टम है रोज आप बैठ के वही कर रहे हैं और सिस्टम एक ही है, तो फिर आप अपना टाइम उस पर क्यों डाल रहे हैं? वो सिस्टम आप कंप्यूटर को समझा दीजिए और कंप्यूटर अपने आप उस सिस्टम के बेसिस पे ट्रेड लेता रहेगा और आपका जो है नौ बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक का टाइम आपका पूरा जो है वो बचा रहेगा। तो ये टाइम की सेविंग है। तो ये पार्ट है कि क्यों आप algo trading यूज कर सकते हैं और इसके क्या फायदे हैं। ठीक है, तो ये बात हो गई क्या होता है, क्यों यूज करते हैं। अब कैसे करते हैं, कैसे करते हैं के लिए आपको थोड़ा सिस्टम समझना पड़ेगा कि ये सिस्टम काम कैसे करता है। अगर आप सिस्टम समझेंगे तो आप तरीके से ट्रेड ले पाएंगे, कहीं सिस्टम में कुछ फेलियर हुआ तो आप कंट्रोल भी कर पाएंगे। तो समझिए, सबसे पहले आपके एक्सचेंजेस होते हैं जहां पे आपका ट्रेड एक्चुअली एग्जीक्यूट हो रहा है।
किस शेयर में क्या ट्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है, ये सारा डाटा जो है वो कुछ कंपनीज को फ्लो होता है, जैसे हमारे ब्रोकर्स को भी फ्लो होता है और कुछ थर्ड पार्टी कंपनीज भी है जिनको ये लाइव डाटा फ्लो होता है, जैसे कि आपको पता होगा TradingView करके है, चार्टिंग करके है। तो ऐसे बहुत सारी साइट्स हैं जो ये डाटा जो है आपको प्रोवाइड करती है, जैसे ज़ीरोधा भी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो वो लाइव डाटा जो है वो डाटा आपके पास आता है, जैसे आप किसी भी ब्रोकर के पास, ज़ीरोधा के पास, धन के पास, शून्य के पास, किसी के पास भी आप ट्रेड करते हैं तो वो डाटा आपके पास आता है और उस डाटा के बेसिस पे आपका चार्ट बनता है। वो चार्ट कहीं और से नहीं आता, चार्ट आपका सिस्टम उस डाटा के बेसिस पे बनाता है कि प्राइस ऊपर गया नीचे गया, तो चार्ट बनता है और उस चार्ट को देख के आप अपना ट्रेड लेते हैं। अब वो ट्रेड चाहे बाइंग का हो चाहे सेलिंग का हो, बाइंग से एग्जिट हो, सेलिंग से एग्जिट हो, ठीक है। अब ये जब आप देख के जो ट्रेड लेते हैं, अगर वो आपकी स्ट्रेटजी है तो वो स्ट्रेटजी आप एल्गोरिदम के फॉर्म में आप समझा सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपकी स्ट्रेटजी है कि मैं 920 पे निफ्टी का कॉल और पुट मैं बाय करता हूँ और एक को स्टॉप लॉस लेके एग्जिट कर देता हूँ और दूसरा मैं आगे कैरी फॉरवर्ड करता हूँ। जिस तरह की भी स्ट्रेटजी है, जो भी आप स्ट्रेटजी बनाते हैं, तो वो स्ट्रेटजी आप ऐसे कुछ प्लेटफॉर्म हैं, जैसे आ, सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंटली आजकल एक algotest चल रहा है, आपकी स्क्रीन पे है, आ, तो एक algotest है, फिर tradetron है। तो ये सिस्टम है, इनके मैंने वीडियो बनाए हैं, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा कि यूज़ कैसे करना है उसके सारे डिटेल। लेकिन होता क्या है कि किसी भी सिस्टम से, चाहे वो डायरेक्ट ज़ीरोधा से लें, TradingView से लें, कहीं से ये प्राइस का फीड इनके पास आता है और यहाँ आप अपना जो है वो एल्गोरिदम बनाते हैं कि भाई अगर ऐसा हो तो आप अपना एक ट्रिगर बनाते हैं कि अगर ऐसा हो या इस टाइम पे हो या इस तरीके से हो तो ये वाला आप ट्रेड लीजिए, और अगर दूसरी कंडीशन मीट हो तो उसमें से आप एग्जिट कर जाइए। तो ये चीज़ आप उसमें जो है वो आप मतलब पुराने ज़माने में बहुत लोग बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोग्रामिंग करते थे उस डाटा के बेसिस पे कि प्राइस में ये मूवमेंट हो, इसका ई एम ए ये हो, एस एम ए ये हो, आर एस ए आई ये हो, तो उनके बेसिस पे प्रोग्रामिंग करते थे। लेकिन आजकल प्रोग्रामिंग की ज़रूरत नहीं है। तो जैसा मैंने बताया algotest और tradetron जो है दो जो इंडिया में फेमस algo trading वाले प्लेटफॉर्म है, दोनों के लिंक और वो कैसे यूज़ करना है उनके भी वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो वहाँ पे आप अपनी स्ट्रेटजी ड्रॉप मतलब ड्रॉप डाउन्स के थ्रू नंबर्स में मतलब लिख के आप उनको वो जो है वो बता सकते हैं और उस सिस्टम के हिसाब से आपका ट्रेड लिया जाएगा। और फिर तो एक ये प्राइसिंग वाला इंफॉर्मेशन इनके पास आता है जिस पे आपका एल्गोरिदम काम करता है, और एक ऑर्डर फ्लो होता है, यानी आपके ब्रोकर के थ्रू इसका एक लिंक होता है जिसमें रोज आपको एक बार लॉगिन करना पड़ता है। मान लीजिए आपने जैसे algotest जो है वो मान लीजिए आपने अपने धन के साथ कनेक्ट कर दिया, तो रोज एक बार आपको आप, आपने लॉगिन किया और उसके बाद आपका जो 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 सिस्टम है वो पूरे दिन अपने आप काम करता रहेगा। आपके हिसाब से जो जो आपने ट्रेड बताया है वो ट्रेड ले लेगा, एग्जिट कर लेगा। इसी तरह से जो tradetron है वो मैंने बताया है, अगर आपके बहुत सारे ट्रेड्स हैं तो आप शून्य जो है उसके साथ आप इंटीग्रेट कर सकते हैं, वहाँ पे नॉर्मली चार्जेस जो है वो नहीं लगते हैं। उनके साथ मेरा अफिलिएट नहीं है कुछ भी, मैं सिंपली आपको मैं बता रहा हूँ कि वहाँ, क्योंकि कई बार एक दो बार कुछ आ, उनका बड़ा इशू भी हो गया था, सबके साथ इशू होते हैं बट उनके साथ थोड़ा ज़्यादा बड़ा इशू हो गया था। तो एनीवे, तो अभी आजकल Shoonya अच्छे तरीके से काम कर रहा है, उसके बाद मुझे कोई बड़ा इशू नज़र आया नहीं। बट जैसे tradetron के साथ आप काम कर रहे हैं तो आप उसे Shoonya से कनेक्ट करके छोटे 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 बहुत सारे आप ट्रेड्स जो हैं वो ले सकते हैं। कैसे आप algotest और tradetron के साथ ट्रेड कर सकते हैं वो भी वीडियो के लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे। तो ये तीन चीज़ें जो है ये अगर आप समझ गए कि किस तरीके से काम करता है, क्या इसकी ज़रूरत है और कैसे आप ट्रेड ले सकते हैं, तो आपके लिए ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है algo trading के लिए। तो I hope थोड़ा आपको मदद मिला हो समझने में कि algo trading क्या होती है, कैसे काम करती है, और मदद मिली हो तो एक थम्स अप जरूर दीजिएगा। Thank you very much, bye bye.